Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही इजी सी स्नैक की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे आप सुबह के breakfast में या शाम के स्नैक में इजीली बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से इसे बना सकते हैं पाँच मिनट में। तो इस प्यारे से खस्ता स्नैक की रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन ईज़िली मिल पाए। तो फ्रेंड्स, चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने ये दाल ली हुई है, ये उड़द की दाल है, जिसे उड़द की धोई भी बोलते हैं। तो इसे मैंने एक से दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था, ये अच्छे से फूल चुकी है। तो हम इसको हल्का सा पीस लेंगे और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ची। तो इन्हें भी साथ में डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। एक से दो चम्मच में से पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, दाल हमारी अच्छे से पिस गई है। तो इसे अभी एक साइड में हम रख लेंगे। तो यहाँ पे एक बर्तन लिया है मैंने, इसमें मैंने एक कप चावल का आटा लिया हुआ है। तो चावल के आटे से ये खस्ता और कुरकुरे बनेंगे और खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। और यहाँ पे मैंने आधा कटोरी गेहूँ का आटा लिया हुआ है। साथ ही मैंने यहाँ पे जीरा ऐड किया हुआ है आधा छोटी चम्मच और एक पिंच हींग ऐड की हुई है इसमें। तो हींग उड़द की दाल में ज़रूर डालें आप। और आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड किया है। और यहाँ पे धनिया के पत्ते कुछ ऐड किए हुए हैं मैंने बारीक काट करके। और यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड किया हुआ है इसमें मोयन के लिए। तो इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड किया हुआ है, इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे पहले थोड़ा सा चम्मच से। तो इस तरह देखिए ये मिल गया है अच्छे से। अब हम इसमें दाल ऐड कर लेंगे। तो दाल जो हमने पीस के रखी हुई थी उसे भी हम इसमें ऐड कर लेंगे इस तरीके से, बहुत ही अच्छे से, और खस्ता पापड़ी बनती है इसकी। तो इस तरह से दाल को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दाल अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ही हम इसका आटा लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दाल को मैंने बहुत ही अच्छे से आटे में मिक्स कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया हुआ है और इस पानी से मैं इसका आटा लगा रही हूँ। तो पानी बहुत ही थोड़ा सा लगेगा।
और इसके बाद ही हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसका आटा लगा लिया है, नॉर्मल आटा मैंने इसका लगाया हुआ है और इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक कर के रख देंगे। तो 15 से 20 मिनट के लिए इसे मैंने ढक कर के रख दिया था। वापस से हम आटे को थोड़ा सा हाथों से ऑयल लगा करके मैश कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो एक से दो मिनट इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। इसके बाद ही हम इसकी लोइयाँ काट लेंगे छोटी छोटी। तो यहाँ पे एक लोई को हम लेंगे और इसे हाथों पे अच्छे से इस तरह से रोल करते हुए इसे फ्लैट कर लेंगे, पूड़ियाँ जैसे हम बनाते हैं। तो इस तरह से इसे फ्लैट करके हम बना लेंगे। इसमें गेहूँ का आटा इसलिए ऐड हुआ है, इसलिए बहुत ही ईज़िली बन जा रहा है। अगर आप चावल के आटे से बनाएंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने इसे बना लिया है। तो किनारों पर हम इसे थोड़ा पतला ही रखेंगे और बहुत ही ईज़िली ये बन जाता है। तो फटाफट से जब भी आपको एक कचौड़ी या समोसे खाने का मन करे तो आप इसे बना सकती हैं। बिल्कुल बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए मैंने एक यहाँ पे खस्ता बना के, के तैयार कर लिया है। वापस से हम दूसरा भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने इसका एक ही साइज़ जो आप लोई का काट के रखे हैं उस हिसाब से आप बनाएं। तो इसे भी हम इस तरह से हाथों पे रोल कर लेंगे और इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे गोल शेप देते हुए। तो ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा सा हाथों पे ऑयल लगा लें, उससे ये ईज़िली बन जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसे भी अच्छे से फ्लैट कर लिया है और ये भी हमारा बन के रेडी हो गया है। तो इस तरह से हम सारी खस्ते बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कुछ बना करके रेडी कर लिया है और तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो इसे धीमी आंच पे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से कुक करना है ताकि ये अंदर से कुक हो जाए और क्रिस्पी भी बना रहे, इसलिए आप इसे धीमी आंच पे ही सेकें। तो यहाँ पे कुछ पूड़ियाँ मैंने इसमें ऐड कर दी हैं और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो इसे टमाटो सॉस के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार है खाने में ये। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी khasta kachori बनके रेडी हो गई है, वो भी बहुत ही आसानी से। तो इस तरह से हम बाकी पूड़ियों को भी ऐड कर देंगे और इसे भी इस तरह से बना करके तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरह से मैंने तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। Thanks for watching.